हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Reena Real Life में। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे होंगे और खुश होंगे। तो यहाँ मैं आज लेकर आई हूँ, देखिए ये है कुंदरू, जो हमारे यहाँ मतलब बगान में हुआ था कुछ कुंदरू। तो ये बस इतना ही निकला था, तो मैंने इसे तोड़ के फ्रिज में रख दिया था। तो हम इसे आज बनाएंगे। तो आप वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहिए ताकि आपको पता चले कि मैं कुंदरू कैसे बनाती हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कुंदरू को काटेंगे इस तरह से। देखिए आपको जैसे मन काट सकते हैं आप, काटने से कोई टेस्ट में फ़र्क नहीं आता है, पर काटने का अपनी अपना अपना पसंद होता है। तो मैं इस तरह से इसे काट रही हूँ, देखिए लंबे लंबे आकार में। और इसे काटने के बाद ही हम धोएंगे, क्योंकि इससे कुछ लसलसा सा निकलता है, तो उससे अगर वो रहेगा, पहले धो लेंगे उसके बाद काटेंगे तो वो कढ़ाई में जाके चिपक जाता है और सब्जी अच्छी नहीं बनती है। तो ये देखिए मैंने काट लिया है और इसमें कुछ पके हुए थे, चार से पांच पके हुए थे, तो वो भी मैंने डाल दिया रेड टाइप के। ये इसका टेस्ट थोड़ा सा खट्टा होता है जो पका हुआ होता है, तो ज़्यादा पका हुआ हो तो ना डालें, चार पांच चलेगा, ये टमाटर का काम करेगा आपका। तो ये मैंने काट लिया है। उसके बाद मैंने थोड़ा सा प्याज लिया है और कढ़ाई गरम किया। कढ़ाई जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो मैंने उसमें डाला थोड़ा सा तेल, और तेल जब गर्म हो जाए तो मैंने यहाँ पे डाल दिया प्याज। और प्याज को हम बहुत अच्छी तरह से चलाएंगे, जब तक इसका कलर ब्राउन ना हो जाए तब तक हम इसे पकाएंगे। तो ये देखिए प्याज प्याज थोड़ा सा ट्रांसलूसेंट सा हो गया है और इस ये मतलब ब्राउन सा कलर इसमें आ गया है। तो इसके बाद हम डाल देंगे यहाँ पे कुंदरू को। तो और कुंदरू को अच्छी तरह से हम यहाँ पे भूनेंगे और कुंदरू को भी बस हम तब तक भूनेंगे जब तक कि इसमें थोड़ा सा ब्राउन कलर आ जाए। तो तब तक हम इसे यहाँ पे भूनेंगे ताकि ये लगभग सेवेंटी से एट्टी परसेंट तक पक जाए, तब तक हम इसे चलाएंगे। तो ये देखिए कुंदरू लगभग मतलब पक गया है, ये अच्छी तरह से भून भी गया है, इसमें ब्राउन सा कलर आ गया है। इसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे मसाले जो जो कि हमने पहले से तैयार रखा है। तो मसाले में है यहाँ पे हमारा पोस्तु दाना और लहसुन अदरक है, थोड़ी सी मिर्च है और इसका पेस्ट पेस्ट बना के हमने पहले से रखा है। तो ये देखिए ये है हमारा मसाला। तो मसाला को हम यहाँ पे डालेंगे। उसके बाद इससे ज़्यादा इसमें और कोई मसाला नहीं चाहिए। हम ऊपर से इसमें डालेंगे सिर्फ नमक, हल्दी पाउडर और काश्मीरी लाल मिर्च। तो काश्मीरी लाल मिर्च अगर आपको पसंद है तो आप डाल सकते हैं, वरना इसके बगैर भी बहुत अच्छी बनेगी सब्जी। बस कलर के लिए थोड़ा सा हम इसमें यूज करेंगे। तो ये मैंने डाला नमक, हल्दी और थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च। उसके बाद इसको अच्छी तरह से चलाएंगे और जब तक हमारा मसाला भून न जाए तब तक हम इसे अच्छी तरह से भूनेंगे। और ये इतने कम मसाले में भी बहुत अच्छी बनती है, बहुत टेस्टी बनती है सब्जी। आप अपने घर में एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर अच्छा लगे तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए कि आपको मेरी सब्जी कैसी लगी। तो जिन लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद, और जिन लोगों ने नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। शेयर कीजिएगा अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ मेरे वीडियोज़ को, ताकि मुझे आगे काम करने का मोटिवेशन मिलता रहे। और ये देखिए हमारी मस, हमारा मसाला अच्छी तरह से भून गया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे और पानी हम उतना ही डालेंगे जितना हमें ग्रेवी चाहिए। वैसे आप इसे इस तरह से भी खा सकते हैं, काफ़ी चटपटी सी लगेगी, पर मुझे ग्रेवी वाली चाहिए थी तो मैंने इसमें डाला थोड़ा सा पानी। और पानी डालने के बाद हम इसे थोड़ी देर पकाएंगे, मतलब जस्ट दो से तीन मिनट इसको ढक कर पकाएंगे, क्योंकि हमारी कुंदरू अच्छी तरह से पक चुकी है और मसाला भी भुन गया है, तो इसमें और मतलब पकने की कोई ज़रूरत नहीं है। बस इसे दो से तीन मिनट के लिए ढक कर पकाएंगे। उसके बाद हमारा और ये बहुत ही अच्छी बनती है, टेस्टी बनती है।
कुंदरू बनकर बिल्कुल रेडी है।
आप एक बार अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही अच्छी अच्छी लगेगी आपको। आई होप आप लोगों को बहुत पसंद आएगी। तो आज का ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब कर दीजिएगा मेरे चैनल को, तो और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा मेरे वीडियोस को। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। अपना ख्याल रखिएगा और मेरा सपोर्ट बनाए रखिएगा। और ये देखिए।